दोस्तों, फ्री सिलाई मशीन योजना से रिलेटेड मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, लेकिन फिर भी हमारे पास में काफ़ी लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं कि हमने इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन तो अप्लाई कर दिया है, अब हम लोगों को फ्री सिलाई मशीन योजना का लाभ कब मिलेगा और क्या सच में कोई ऐसी योजना चल रही है जिससे कि हमें फ्री सिलाई मशीन दी जाएगी। सो इस वीडियो में मैं आप लोगों को फ्री सिलाई मशीन योजना से रिलेटेड आपके जो भी डाउट्स हैं सभी क्लियर करने वाले हैं। साथ ही आप लोगों को यह भी बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरह से फ्री सिलाई मशीन योजना के अंतर्गत आवेदन कर सकते हैं, आपके पास में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए और दोस्तों फ्री सिलाई मशीन योजना का लाभ लेने के लिए कौन-कौन लोग एलिजिबल हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग भी फ्री सिलाई मशीन योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपके पास में सिर्फ आधार कार्ड होना चाहिए और आप लोग आधार कार्ड के माध्यम से ही इस योजना के अंतर्गत अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ आपको बता दूं, बहुत से लोग ये सोच रहे हैं कि ये जो फ्री सिलाई मशीन योजना है इसका कोई अलग से पोर्टल है या फिर अलग से गवर्नमेंट ने ये योजना निकाली है। तो आप लोगों को बता दूं, ये जो योजना है ये पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत आप लोगों को इसका लाभ दिया जाता है। कोई भी अलग से फ्री सिलाई मशीन योजना नहीं निकाली गई है और ना ही आप लोगों के लिए कोई अलग से फ्री सिलाई मशीन योजना का पोर्टल बनाया गया है। पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत जब भी आप लोग फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई करते हैं, अप्लाई करते टाइम ही वहां पर जब आप लोग अपने प्रोफेशन को सिलेक्ट करते हैं तो वहां पर एक ऑप्शन आता है टेलर का, यानी कि दर्जी का। तो आप लोगों को उसी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना होता है और सिलेक्ट करने के बाद में जब आप लोग इसकी ट्रेनिंग को कंप्लीट करते हैं तो आपको सिलाई करने की ट्रेनिंग भी दी जाती है। ये जो ट्रेनिंग होती है ये आप लोगों की पाँच दिन की भी हो सकती है और पंद्रह दिन की भी हो सकती है। जब आप लोग ट्रेनिंग वगैरह को कंप्लीट कर लेते हैं, इसके बाद में आप लोगों को गवर्नमेंट की तरफ से पंद्रह हजार रुपए की एक टूल किट प्रोवाइड कराई जाती है। और दोस्तों पंद्रह हजार रुपए की जो ये टूल किट होती है, अगर आप लोग प्रोफेशन में दर्जी का ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर सिलाई मशीन ही दी जाती है, क्योंकि दोस्तों दर्जी का काम ही होता है सिलाई करना और सिलाई जो है सिलाई मशीन के द्वारा ही की जाती है। सो इस वीडियो में मैं आप लोगों को फ्री सिलाई मशीन योजना के बारे में कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं और ही आसान भाषा में समझाने के लिए मैं आप लोगों को अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर ले चलता हूं और वहां पर आप लोगों को फ्री सिलाई मशीन योजना के बारे में और भी कुछ इन्फॉर्मेशन के बारे में बता देता हूं।
वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप लोग डायरेक्ट ही पीएम विश्वकर्मा योजना की Official Website पर आ जाएंगे और यहाँ पर आप लोगों को सभी कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर इस स्कीम के बारे में बता देता हूँ। तो आपको करना क्या है, यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अबाउट स्कीम, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को एलिजिबल ट्रेड्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो इस योजना के अंतर्गत जो भी लोग लाभ ले सकते हैं उन सभी की पूरी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी और इस योजना का लाभ यहाँ पर टोटल 16 प्रकार के कामगार लोग ले सकते हैं। जैसे कि दोस्तों आप लोग यहाँ पर अगर फिशरमैन हैं या फिर आप लोग यहाँ पर बारबरी नाई का काम करते हैं, इसी तरह से आप लोग अलग-अलग काम करते हैं तो अलग-अलग हिसाब से आप लोगों को लाभ दिया जाएगा। हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में टेलर यानी कि दर्जी के बारे में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आप लोगों को टेलर यानी कि दर्जी का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है आप लोगों को करना क्या है, टेलर वाले ऑप्शन को अपने प्रोफेशन के रूप में सिलेक्ट करना है तो ही आप लोगों को सिलाई मशीन दी जाएगी। इसी तरह से यहाँ पर जिसका जैसा भी प्रोफेशन होगा उस व्यक्ति को उसी तरह की टूल किट प्रोवाइड कराई जाएगी। और दोस्तों ये जो टूल किट है ये आप लोगों को पंद्रह हजार रुपये तक की दी जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं कि इस योजना के अंतर्गत हमें और कौन-कौन से बेनिफिट्स देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा स्कीम बेनिफिट्स। आप लोगों को इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे पूरे स्कीम बेनिफिट्स आपके सामने यहाँ पर आ जाएंगे। सबसे पहले तो आप लोगों को इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद में यहाँ पर पाँच से सात दिनों की आपकी जो ट्रेनिंग है वह कंप्लीट कराई जाएगी और ये जो ट्रेनिंग है आप लोगों की पंद्रह दिन की भी हो सकती है। इस ट्रेनिंग के दौरान आप लोगों को पाँच सौ रुपये पर डे के हिसाब से पैसे भी दिए जाएंगे। ये जो अमाउंट है ये आप लोगों को ट्रेनिंग कंप्लीट होने के बाद में मिलेगा। इसी के साथ में यहाँ पर तीसरे नंबर पर आप देख सकते हो टूल किट इंसेंटिव पंद्रह हजार ग्रांट। तो यहाँ पर आपका जो इंसेंटिव है ये पंद्रह हजार रुपये जब मिलेंगे जब आप लोग इसकी ट्रेनिंग को कंप्लीट कर लेंगे। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर अगर आपकी कोई भी सिलाई की शॉप वगैरह है तो आप लोग अपने बिजनेस को और भी बढ़ाने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से पहली बार में एक लाख रुपए तक का लोन भी ले सकते हैं, जिससे कि आप लोग अपने कारोबार को और भी बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों ये जो लोन है आप लोगों को अठारह महीने के लिए दिया जाएगा। अगली बार में आप लोग दो लाख रुपए तक का और भी लोन यहाँ से ले सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहले तो रजिस्ट्रेशन करना है, इसके बाद ट्रेनिंग को कंप्लीट करना है। ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद में ही आप लोगों को टूल किट प्रोवाइड कराई जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं कि आप लोगों को इस योजना के अंतर्गत लाभ किस प्रकार से दिया जाएगा और ऑनलाइन आवेदन करने के बाद में आप लोगों की जो टूल किट है वो किस प्रकार से दी जाएगी। जैसे ही आप लोग अपने फॉर्म को ऑनलाइन अप्लाई कर देते हैं, अप्लाई करने के बाद में जब आपका फॉर्म वेरीफाई हो जाएगा, then verify होने के बाद में ही आपने जो भी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन दी है उसी मोबाइल नंबर पर आपको कॉल किया जाएगा। कॉल करने के बाद में जो भी ट्रेनिंग सेंटर इसका होता है वहां पर आप लोगों को बुलाया जाएगा और वहां पर जाकर के आपको इसकी जो ट्रेनिंग है उसे कंप्लीट करना पड़ेगा। ट्रेनिंग कंप्लीट करने के बाद में ऑनलाइन ही आप लोग इसका जो सर्टिफिकेट होता है एक उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं और सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के बाद में आप लोगों को इस योजना का जो लाभ है वह मिल जाएगा। तो अब हम बात कर लेते हैं कि इस योजना के अंतर्गत अभी तक कितने लोगों को लाभ मिल चुका है। तो यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पीएम विश्वकर्मा, यहाँ पर जो भी ग्रीन कलर का ऑप्शन दिया हुआ है यानी कि सात लाख नवासी हजार दो सौ साठ लोगों को अभी तक लाभ मिल चुका है, सक्सेसफुली यहाँ पर रजिस्टर्ड हो चुके हैं। बाकी ऊपर जो आप लोग नंबर्स देख रहे हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इतने अभी तक एप्लीकेशन फॉर्म टोटल सबमिट हुए हैं। यहाँ पर स्टेज वन वेरिफिकेशन इन लोगों का कंप्लीट हो चुका है, ये स्टेज टू वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है और इतने लोगों का स्टेज थ्री वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। तो इसका जो वेरिफिकेशन है सबसे पहले आप लोगों को ये तीनों वेरिफिकेशन कंप्लीट करने पड़ेंगे, then उसके बाद में ही आप लोगों का फाइनल रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो पाएगा। तो ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आप लोगों को ऊपर के साइड में एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा लॉगिन। आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है।
देन क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा CSC login, admin login, verification login. तो हमें यहाँ पर सीएससी लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाएंगे, व्यू ई श्रम डाटा और सीएससी रजिस्टर आर्टिसंस। तो आप लोगों को इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सीएससी आईडी आपके पास में होना जरूरी है। अगर आपके पास में सीएससी आईडी नहीं है तो आप लोग किसी भी अपने नज़दीकी जनसेवा केंद्र पर जा करके इस योजना के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करवा सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास में सीएससी आईडी मौजूद है तो इस योजना के अंतर्गत आप लोगों को ऑनलाइन अप्लाई किस प्रकार से करना है, इससे रिलेटेड मैं ऑलरेडी एक अलग से वीडियो बना चुका हूं। अगर इसी वीडियो में मैं बताऊंगा तो वीडियो काफी लंबी हो जाएगी, इसलिए डिस्प्ले पर आप लोगों को एक वीडियो दिखाई दे रही होगी, इस वीडियो पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद में इस वीडियो को देख करके आप पीएम विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत फ्री सिलाई मशीन योजना के लिए आप लोग ऑनलाइन ही आवेदन कर सकते हैं।